हाय गाइस मैस्कुलिन्स की करंट एनर्जी बता देती हूँ। ट्विन फ्लेम अपडेट भी बताऊँगी। मैस्कुलिन्स की करंट एनर्जी बहुत ही मिसिंग एनर्जी है और बहुत ज़्यादा रिग्रेट कर रहे हैं। पास्ट में उन्होंने जिस तरह से फेमनाइन को छोड़ा उस चीज़ को लेकर काफ़ी रिग्रेट रिग्रेट कर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा रिग्रेशन और मिसिंग एनर्जी आप खुद भी फील कर रहे होंगे। अपने शेडो एस्पेक्ट जो है उसको हील कर रहे हैं। वही एनर्जी आप पिक कर रहे होंगे। आपने देखा होगा अभी दो तीन दिन से आपने जो एनर्जी पिक किया है उनका आपको महसूस हुआ होगा। आ, उनको लग रहा है वो अपने लिए सॉरी फील कर रहे हैं जिस तरह से वो चीज़ों में फंस गए और उन्होंने अपने गलत डिसीजंस लिए हैं उसकी वजह से। अपने आप को माफ़ नहीं कर पा रहे हैं। आप इनमें मदद करें उनको। फेमिनाइंस को जिस तरह से उन्होंने हर्ट किया उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा रिग्रेट कर रहे हैं। उनको ये नहीं पता चल रहा है कि क्योंकि वो अवेकन मैस्कुलिन्स जो फेमिनाइंस अवेकन होती हैं फेमिनाइंस को जर्नी समझ आता है। मैस्कुलिन्स की भी अवेकनिंग होती है पर उनकी अवेकनिंग कुछ अलग तरीके से होती है। वो समझ नहीं पाते पर अवेकन हो जाते हैं। क्योंकि वो काफ़ी लॉजिकल होते हैं और मैस्कुलिन एनर्जी काफ़ी उनमें ज़्यादा होती है तो वो चीज़ों को फेमिनाइन की तरह नहीं समझ पाती एग्जैक्टली, लेकिन वो समझते हैं लाइक ये कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है एंड ऑल एंड उनका क्या सोल पर्पस है। बट उनकी अवेकनिंग कुछ अलग तरीके से होती है जिसकी वजह से वो उनको ये तो लाइक उनको ये नहीं पता चल रहा है कि ये चीज़ें उन्हीं के लिए हो रही हैं उन्हीं उन्हीं की वजह से हो रही है उन्हीं की लाइफ बेटरमेंट के लिए हो रही है। वो उनको लग रहा है कि उनके साथ हो रहा है ये चीज़ें। तो अगर लेसन लर्न करके बाहर निकल आए तो लूप में से निकल जाएँगे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि लूप में दोबारा दोबारा ना फंसें। जब तक वो वही चीज़ें रिपीट करते रहेंगे वो उसी में फंसे रहेंगे। जब बाहर निकलेंगे तभी चीज़ें बेटर होंगी। उनको लग रहा होगा कि शायद बेटर हो जाए। वो लूप में फंसे हुए हैं। उनको निकलने में हेल्प कर रहे हैं फेमिनाइंस और आपकी एनर्जी बता देती हूँ फेमिनाइंस आपकी ये उनके लिए जिनकी फाइट यूनियन हो चुकी है जो, जो यूनियन के बहुत ही करीब आ चुके हैं। फेमिनाइंस आपकी जो आप काफ़ी ज़्यादा टीनेज और पुरानी बातें बहुत याद आई होंगी आपको टीनेज वगैरह अपना नॉस्टैल्जिक फीलिंग आई होगी। ये इस वजह से आ रही है ताकि उस जगह पे आपको हीलिंग की ज़रूरत है। हीलिंग इनर पर्जिंग हुआ होगा इनर सेपरेशन का जो पर्ज जो आपने बबल फेस में अपने मैस्कुलिन के साथ फील किया था वो क्यों हुआ चीज़ें क्यों हुई वो उस चीज़ का पर्जिंग हुआ होगा। डीप लेयर्स आपके निकले होंगे। तो ये इनर सेपरेशन दूर करने के लिए हो रहा है। ये मैस्कुलिन्स की भी एनर्जी है और आपको भी वो इनर सेपरेशन के वक्त जो इस बार आपने दूसरे एस्पेक्ट से दूसरे पर्सपेक्शन से वही उसी चीज़ को देखा होगा जो पहले सेपरेशन आया आपके बीच में तब आपने उस चीज उसी चीज़ को अलग पर्सपेक्टिव से देखा था, लेकिन आपकी बार आपने दूसरे पर्सपेक्टिव से देखा होगा, एक better healed feminine awakened feminine के एंगल से देखा होगा। तो चीज़ें आपको लग रही होंगी कि क्यों हुई थी और <laughs> कहाँ मिस्टेक हुए हैं तो उसको हील कर लें, उसको अपने आप को माफ़ कर लें और ये चीज़ें जो हैं ये आपके साथ बेटरमेंट के लिए हो रही हैं। आपके बेटरमेंट के लिए हो रही हैं, ये आपके साथ नहीं हो रहा है। आ, इस वजह से काफ़ी एस्ट्रल में आपका हीलिंग चला होगा। कार्मिक नॉट्स भी पुराने जो आप आपने काफ़ी मतलब इस जर्नी में क्या होता है हमेशा मैस्कुलिन्स और फेमिनाइंस जो हैं हर एक इंसान में अपने डिवाइन मैस्कुलिन को ढूंढ रही होती है फेमिनाइंस जो हैं। इसीलिए वो मल्टीपल पर्सन में जाके बात करने की कोशिश करती है या फिर उनको देखती है घूरती है ऑब्जर्व करती है कि कहीं ये तो नहीं है मेरा मैस्कुलिन। जब उनको भी नहीं पता है कि वो इस जर्नी में है तभी से ये कर रहे होते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा ये हर मैस्कुलिन में हर अपना काउंटर पार्ट ढूंढती है वो, पर उनको नहीं मिलता। अनफॉर्चुनेटली डिसअपॉइंटमेंट हो जाती है वो, गलत चीज़ें सीख जाती हैं। फिर उनको लगता है कि शायद मैस्कुलिन्स लॉयल नहीं होते, गलत चीज़ें माइंड में डाल लेती हैं। कार्मिक की वजह से भी फंस जाती हैं कई बार कार्मिक में जाके। तो यही गलती मैस्कुलिन्स भी करते हैं हर लड़की में। ये नहीं कि वो फ्लर्ट है या फिर किसी और के पास जाते हैं, वो हर लड़की में आप ही को ढूंढ रहे होते हैं क्योंकि काफ़ी पुराना सोल कनेक्शन है। उनको याद आता है कि मेरी कोई फेमिनाइन है, मेरी मेरी जैसी है, क्योंकि आपकी तरह कोई नहीं है। आपने देखा होगा पूरी दुनिया में आपके आपको लगा होगा कि मेरे जैसा कोई क्यों नहीं है। तो ये फीलिंग मैस्कुलिन्स में भी होती है। वो हर लड़की में वो आप ही को ढूंढने की कोशिश करते हैं, फिर डिसअपॉइंट हो जाते हैं कि नहीं ये नहीं है। तो इसी तरह से वो फॉल फॉल्स चीज़ों में फंसते हैं और उसमें से निकल भी जाते हैं। लेकिन उस चीज़ को हील एक्चुअली क्या होता है, लोगों को लगता है कि भूल गए तो हील हो गई चीज़ें, पर ऐसा नहीं है, वो चीज़ें रह जाती है। हमें लगता है हम भूल गए, हील हो गया, कुछ नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन किसी दिन वो सरफेस पे आ जाता है या बाकी रिलेशनशिप में वो शो हो जाता है कई बार। यही बाकी जो आपने कार्मिक के साथ जो सफ़र सफरिंग लिया था वही आपने मैस्कुलिन को शो किया। एक्चुअली मैस्कुलिन के ऊपर आपको कोई भी नाराज़गी नहीं थी, आपने पुराने चीज़ें उन पे शो कर दिया, बस इतना ही हुआ। तो ये यूजुअली ऐसे ही होता है। तो वो चीज़ें भी आपकी हील हो रही है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा पर्जिंग हो रही है। तो ये ओके, ये होता है इस जर्नी में। ये आपको लग रहा होगा लगभग dark night of the soul की तरह, बहुत ही हाई एनर्जी है, बहुत ही शॉर्ट बर्स्ट हो रहे होंगे। तो ये आपका हिडन एस्पेक्ट जो है वो निकल रहा है। बहुत सारा मल्टीपल लॉन्गिंग इम्प्लांट्स जो आपके अंदर थे मैस्कुलिन को ढूंढने का या फेमिनाइन को ढूंढने का, वो चीज़ निकल रहा है। तो वरी करने की ज़रूरत नहीं है।
एनर्जी शिफ्टिंग हुई है। बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी फील हो रही है क्योंकि रीयूनियन बहुत करीब है तो बहुत ज़्यादा हेवीली आप दोनों एक दूसरे को मिस कर रहे होंगे। बीच में आपको वेल बैलेंस लगा होगा, बिल्कुल एक बार भी याद नहीं किया होगा, आप अपने काम में लगे होंगे, लेकिन अचानक से सारी चीज़ें दोबारा सामने आ रही है ताकि आप न्यू एस्पेक्ट से देखें और हील कर लें चीज़ों को सॉर्ट आउट करें ताकि यूनियन के वक्त आप कंप्लीट हीलिंग में हो। और इसीलिए बबल फेस आपको दिखाया गया दोबारा से, <laughs> जिसको आप भूल चुके थे। आपने सिर्फ़ नेगेटिव साइड देखा, पॉजिटिव कितना चीज़ें थी और जिस तरह से आपके लोगों के बीच में जो कॉन्वर्जेशन थे वो कितना सोलफुल कनेक्शन था और कितनी पुरानी चीज़ें जो आपको पता भी नहीं था आप लोगों के बीच में वो कॉन्वर्जेशन हुए आपके हायर सेल्फ ने किया, जो पुरानी पुराने पास्ट लाइफ के जो चीज़ें भी हैं वो भी काफ़ी जगह जगह पे आपको सिंक्रोनिसिटी मिली होगी। तो ये उनके लिए फेमिनाइंस ये मैस्कुलिन्स उनके लिए जिनकी फाइव यूनियन हो चुकी है। आपको मैं एक और बात बताऊँगी, फेमिनाइंस जो फेमिनाइंस जो है वो उनके कार्मिक अलग होते हैं, वो सैक्रिफाइस स्लेवरी में फंस जाती है अपने कार्मिक के साथ। फिर बाद में मैस्कुलिन्स उनकी लाइफ में आते हैं और उनको उसमें से निकालने की कोशिश करते हैं और उनकी हेल्प करते हैं, फ्रीडम और इंडिपेंडेंस उन्हें सिखाते हैं डीएम, उनके डीएम। और मैस्कुलिन के कार्मिक अलग होते हैं, उनके डिजायर्स, पावर, मनी, एडिक्शन, ये चीज़ें होती हैं। फिर मैस्कुलिन फेमिनाइन आती है, उनको सिखाती है कि लव क्या है, हैप्पीनेस क्या है। तो ये दो ऑप्शन दिए जाते हैं चूज करने के लिए। अगर आप माफ़ कर पुराने एडिक्शन में से नहीं छूटोगे और उसको माफ़ नहीं करोगे तो वो लूप में फंसे रहोगे। तो ऑब्वियसली एडिक्शंस वगैरह तो निकल गए होंगे और स्लेवरी सैक्रिफाइस भी निकल गया होगा, फियर वगैरह। तो ये लूप में ना फंसने दें। जो, जो चीज़ आपको लगा होगा कि प्यार मिला है आपको अपने कार्मिक से, लेकिन प्यार नहीं होता वो एक्चुअली आप कहीं ना कहीं सैक्रिफाइस कर रहे होते हैं या फिर फियर में होते हैं कि सोसाइटी क्या बोलेगी, सोसाइटी नहीं जीती हमारी लाइफ, ये याद रखें और अपने डिसीजंस खुद लें। ये इस तरह से आप अपने मैस्कुलिन को हील कर सकते हैं, कार्मिक्स में से निकाल सकते हैं। वो निकल तो गए, डिटैच रहे, लेकिन फिर भी कम्प्लीटली निकालने के निकालने के लिए यही एक तरीका है कि लूप में दोबारा ना फंसे, माफ़ कर दें। जब तक आप माफ़ नहीं करोगे वो लेसन्स सीखते रहेंगे, लूप रिपीट होता रहेगा। उनको लग रहा होगा कि शायद कल ठीक हो जाएँगे चीज़ें, बेटर हो जाएँगे, क्योंकि कार्मिक्स क्या करते हैं कि एक दिन प्यार करते हैं, एक दिन नफरत करते हैं। उनको लगता है कि मिक्स्ड एक फीलिंग आती है, वो समझ नहीं पाते क्या चीज़ है, लेकिन वो नहीं समझ सकते कि कितना भी ये प्यार कर लें, प्यार तो सिर्फ फेमिनाइन से मिलेगी और कहीं नहीं मिलेगी इनको। और वो लूप में लेसन्स नहीं सीखते, इसलिए लूप में फंसे रहते हैं। वो उनको फॉरगिव करते हैं और लेसन सीख लो और बाहर निकलना ही उनके लिए बेटरमेंट है। ये चीज़ आप समझ लेंगे तो आपके मैस्कुलिन भी समझ जाएँगे।
काफ़ी हद तक हील हो चुके हैं। यूनियन के बहुत करीब हो, इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है। अब मैं उनको बता दूँ जो इस जर्नी में न्यू आए हैं। आपके लिए मैं बताती हूँ कि लाइट वर्कर्स और स्टार सीड्स कितने तरीके के होते हैं और कौन कौन होते हैं। ये ट्वेल्व टाइप्स के होते हैं और ये लोग अलग अलग काम पे सोल पर्पस पे लगते हैं। स्टार सीड्स और लाइट लाइट वर्कर्स ये पहले क्या करते हैं? पावर्स हैं डिवाइन हैं एंजल्स हैं ब्लेसिंग देने के लिए, इसलिए आप डरे नहीं अपना काम करें spiritual गिफ्ट्स को काम पे लगाएँ और ग्रोथ की तरफ़ बढ़ें। होप आपको समझ आई होगी गाइस ये उनके लिए है जिनकी रीबर्थ हो चुकी है। ओके गाइस होप आपको समझ आई होगी। बाय टेक केयर ये लाइट वर्कर्स पहले जो लाइट वर्कर्स हैं, जो स्टार सीड्स हैं, वो क्या करते हैं उनके अराउंड में एक मेरखबा फ़ील्ड क्रिएट होता है। उनकी कुंडलिनी अवेकनिंग हो जाती है, जिसके थ्रू पहले असेंड असेंडेड हो जाते हैं, पहले असेंशन उनकी होती है हाईली असेंडेड होते हैं star seeds and light workers और वो बाकी जो फेमनाइंस हैं और बाकी लोगों को भी अपना एनर्जी मेरकबा के थ्रू बाकी लोगों को एनर्जी देती हैं। जिसकी वजह से कई बार वो खुद भी एनर्जी फील करती है बाकी फेमनाइंस की और उसको हील करते हैं। जैसे कि वेल बैलेंस्ड होती है, अचानक उनको एक एनर्जी पिक होती है किसी फेमनाइन की या मैस्कुलिन्स की, फिर उनको हील करती हैं वो। और इस तरह से वो ट्रांसम्यूट होता है ट्रांसफॉर्म होता है सभी बाकी फेमनाइंस को और बाकी लोगों को जो उनके अराउंड रहते हैं। एक कामनेस एक वार्मथ फील होता है उनके अराउंड हमेशा, एक रिलैक्सेशन फील होता है। इसीलिए मोस्टली जो है, लोग होते हैं हमेशा इनर पीस ढूंढते हुए स्पिरिचुअलिस्ट के पास जाते हैं, क्योंकि वो उनके अराउंड एक वार्मथ होता है, एक पीस होता है जो दूसरों को एक हीलिंग एनर्जी देता है। उनका होना ही बहुत ही बड़ा प्रेशियस चीज़ होती है। ये मैं बताती हूँ ट्वेल्व टाइप के लाइट वर्कर्स कौन कौन होते हैं, इनके सोल पर्पस अलग अलग कैसे होते हैं। ये ग्रिड वर्कर होते हैं कुछ तो जो ग्रिड्स पे काम करते हैं। ये मैनिफेस्ट ये उनको ग्रिड्स जो पोर्टल्स जब खुलते हैं ऊपर से, जो उनको मेरखबा के फ़ील्ड के थ्रू उनको, उनके चक्रास में जो चीज़ें ग्रिड्स डाउनलोड होते हैं, इसको, इस एनर्जी को वो बाकी फेमनाइंस को उनके ग्रिड्स में हेल्प करती हैं, जैसे उनके ग्रिड्स पास्ट ग्रिड्स हील करने में या फ्यूचर जो क्रिएट करने में। तो ये ग्रिड वर्कर्स होती हैं, होते हैं। ट्रांसम्यूटर्स होते हैं जो चीज़ों को डाउनलोड करते हैं और ट्रांसम्यूट करते हैं बाकी फेमनाइंस बाकी मैस्कुलिन्स में। लाइट कीपर्स होते हैं जो लाइट कोड्स डाउनलोड करते हैं जब पोर्टल्स खुलते हैं तो और उनको बाकी मिरकबा के थ्रू बाकी लोगों को देते हैं। हीलर्स होते हैं जो कि हील करते हैं, जैसा मैंने कहा था इनर पीस आता है उनके अराउंड वो जो लाइट वार्मथ होता है, वही उनको सबको हील कर देता है। उनके हाथों में इतने पावर्स होते हैं कि दूसरों को हील कर पा, कर पाते हैं। द सीड्स जो फ्यूचर प्रेडिक्ट कर पाते हैं द डिवाइन ब्लू प्रिंट्स होते हैं ब्लू द डिवाइन ब्लूप्रिंट होल्डर्स होते हैं जो कि फ्यूचर चीज़ों को होल्ड करते हैं और उसको मैनिफेस्ट करने में हेल्प करते हैं। द एस्ट्रल ट्रैवलर्स होते हैं जो एस्ट्रल में जाते हैं और चीज़ों को पास्ट फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर पाते हैं और और भी चीज़ों को वो देख पाते हैं जो चीज़ें यूजुअली सबको नहीं पता होता है। द मैसेंजर्स होते हैं जो डिवाइन के मैसेंजर्स को डाउनलोड करके लोगों में देते हैं। द मैनिफेस्टर्स होते हैं जो चीज़ों को मैनिफेस्ट करते हैं बहुत ज़्यादा और uh, लोगों की हीलिंग में हेल्प करते हैं। द वेशवर्स होते हैं जो लव फ्रीक्वेंसी में रहते हैं, उनके अराउंड रहना ही बहुत बड़ा ब्लेसिंग्स है। द यूनिफायर्स होते हैं जो कि प्रोफेसी प्रीच करते हैं, अच्छी चीज़ें प्रीच करते हैं लोगों में uh, एक अवेयरनेस लाते हैं, अवेकनिंग लाते हैं। द असेंशन गाइड होते हैं जो एनलाइटमेंट की तरफ ले जाते हैं uh, बाकी लाइट वर्कर्स को और बाकी uh, लोगों को जो हाईली असेंड होना चाहते हैं, इस जर्नी में होते हैं। तो ये कुछ वर्क लाइट वर्कर्स होते हैं जिनके सोल पर्पस ये होते हैं। मल्टीपल सोल पर्पस भी कई लोगों के होते हैं। ओके गाइज, ये आपके लिए था जिनकी अभी भी अवेकनिंग हुई है। होप आपको समझ आई होगी। Bye, take care.